हेलो गाईज वेलकम टू आवर चैनल आपका आपके चैनल में स्वागत है जी तो आज हम बात करेंगे स्टोग मार्केट और मार्केट से जुड़ी कुछ अपडेट के बारे में जो डेली लाइफ के लिए ज़रूरी है तो चलिए करते हैं वीडियो के शुरुआत और आपको जिसपोइंट पर उपन हुआ 22,620 और जिसपोइंट पर खलोज हुआ 22,420 ओपनिंग की बात करें तो पोजिटीव रही क्लोजिंग की बात करें तो नेगेटीव रही एक सो पचास पोइंट घट कर आज कर निफ्टी खलोज हुआ देशो की बात करें तो 0.67% negative रहा निफ और जिस point पर close हुआ 73,730, opening की बात करें तो positive रही, closing की बात करें तो negative रहा, 609 पुइंट घट कर आज का sinsex close हुआ, देशों की बात करें तो 0.82% negative रहा sinsex का market, FIAE की बात करें तो इन्होंने आज जो पश्चेज की है वो 13,910 करोड की है जबकि जो सेल की है वो 17,318 करोड की है जो net margin ये gap निकला है वो negative निकला है 3,408 करोड की ज्यादा बिक्वाली की है आज FIAE द्वारा FIAE की बात करें तो इन्होंने आज जो पश्चेज की है वो 14,476 करोड की की है जबकि जो सेल हुई है वो 10,119 करोड की हुई है जो net margin ये gap निकला है वो positive निकला है 4,357 करोड की ज्यादा खरीदारी की है आज FIAE द्वारा जी तो यह थी कुछ update store market से related अब हम बात करेंगे market की और पहला जो टोपिक है वो है पेट्रोल डीजल पेट्रोल का जो प्राइज है वो 95 रुपए परति लीटर में डीजल का 88 रुपए परति लीटर है गोल्ड वसी सिल्वार की बात करें तो गोल्ड का जो प्राइज है व LPG जिसकी आज की कीमत 832 रुपए है मैं CNG की बात करें तो 76 रुपए परति केजी के हिसाब से market price में अविलेबल है डोलर वसी रुपीस की बात करें आज का एक UST डोलर बराबर है 83 रुपए 41 पैसे की जी तो ये थी कुछ update stock market और market से जुड़ी होप सो ये वीडियो आपके आज के लिए इतना ही था थैंक यू फॉर वोचिंग